जब पंधेरा हो जनंगल में शेर खान घुमता है उसके हो राने की ताहाड़ मो बीजनता है ये है चांगो पूख, ये ही है चांगो पूख बागीरा और बालुम अपने कर्दफ देखाए 이aría झाइना दोस्तों मां राह वह हुँ तुम हो माफ करना मैंने तुम्हें डराया टबाकी पर मुझे तो लगा तो तुम सिर्खान की आवास से डरते हो फर मुझ से भी तुम से अच्छा मजाग करते हो जाओ पहले मूँ दोकर आओ इंसानी बच्चे कोई मुझे बच्चाओ इस खूखार इंसानी बच्चे से जिसके छोटे छोटे दात हैं सीख जैसे हाथ है और पतली मरी हुई आवाज है तर के मारे मुझे दीन नहीं आएगी बहुत अशी आ रही यहाँ देखा तुम्हारे भाई बहन भी मुझे डर कर भागें तुम दोनों के इतनी हसी क्यों आ रही थी उसकी फाल तुबात पे देखना मैं उसे मज़ा चखाऊंगा पर कैसे यह तो मुझे भी नहीं पता आखिर तुम्हें फुरसत मिल ही गई कहा थे कब से इंतजार कर रहा हूं तुम्हारा अब यह मत कहना कि तुम्हारा भी मूड खराब है बलू नहीं यह बताओ तुम्हारा मोग्यों लटका हुआ है उस तबाकी की वज़े से उसने मुझे कमजूर कहा जो मैं नहीं हूँ मर कर इस मौके पर वो अपनी कैंचुली निकाल रहा है ना और इस दौरान उसे खुझली और परेशानी है और अरे हां अरे हां क्या शुक्रिया बलू मोगली रुको मोगली सुनों पापस आओ हाई जी खुझली क्या चाहिए इंसानी बच्चे मैं तो बस यह देख रहा हूँ अभी तुम थोड़े परिशान लग रहे हो का मुझे लगा मैं तुम्हारे मदद कर दो मदद पर कैसे तुम्हारी खुझली की परिशानी मिटा के अच्छा है अच्छा है अच्छा का अपनी केचुली उतारने के बाद क्या यह केचुली मुझे दे सकते हो ले लेना इंसानी बच्चे पर यह खुझली करना मत छोड़ना अच्छा है अच्छा है अच्छा है अच्छा क्यों पहले इसे उन पर ट्राइब किया जाए जो तबाकी से थोड़ा कम तर पोख हो थो बचा है अच्छा है अच्छा है अब तुम उस तबाकी को तराने के लिए एकदम फिठ हो यह क्या हरकत है ओ उ माफ करना तबाकी वो मैंने घलती से फैक दिया मैंने जानमुछ करने किया मैं तुमसे लड़ना नहीं चाहता तबाकी तुम तु बर्थ खतरनाक और ताकतवर जानवर हो क्या कहा प्लीज मुझे माफ कर दो यह तुम्हें पहले सोचना चाहिए था इंसानी बच्चे नहीं उनसे दूरी रहना बचा हुआ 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 है एक बार हाथ आजा तुझे दिखा दूंगा टबाकी कितना खतरनाक है आज मैं तेरा शिकार करूंगा मोगली जेर खान समझने की भोल मत करना मुझे का अरे नहीं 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 प्लीज मुझे मत खाना का मैं तो एक सूखा सा मरियल सा गीधन हूँ मुझे खा कर तो तुम्हारा नाश्टा भी पूरा नहीं होगा मुझे बख्ष दो तुमने मेरे दोस मोगली को परिशान किया है तुम्हें उससे माफी मागनी होगी अच्छा ठीक है का मोगली मुझे माफ कर दो मैं तुम्हारा मजाग नहीं उडाऊंगा कभी नहीं कभी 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 नहीं पर प्लीज मुझे मत खाना नहीं खाऊंगा वैसे भी 13 टेस किसी सड़े अंगे से कम नहीं होगा अब फूटो यहां से और आज के बाद अपनी हेकडे मत दिखाना मुझे टपा के दरबग है अवा बन्लू जी तुम भी बहुत जल्दी डर जाते हो मुझे तो पहले ही शक था कि वो नकली सांप है वैसे भी मैं ज्यादा नहीं डरा था शेर खान अपनी बेहुदा बक्वास बंद कर टबाकी उसने तुझे बेवकूफ बनाया और तु बन भी कर बदला लूँगा मैं केचुली से एक नकली सांप बनाकर मुझे डराने की कीमत तो उसे चुकानी ही होगी वैसे एकदम असली साप लग रहा था ओ ओ ऐसा क्या बताओगे अपना बदला लेने के लिए क्या करोगे वो मैं मैं ये सोच रहा था कि कि मैं मदद कर दूँ तुम्हें भी इसमें मज़ा आएगा और मैं वादा करता हूं कि तुम्हें पूरे चान की रात को शिकार तक ले जाओंगा बोलो मन्जूर है ठीक है वैसे भी मेरे पास करने को और कोई काम नहीं है अच्छा तो तुम ये हरकत ने कर रहे थे वो तबा की जानते हो मोगली तुम परेशानी में पर सकते थे अब छुड़ो भी बलो वो मर्यल सूखा हुआ गीदर हमारे मोगली के सामने कुछ नहीं है वैसे तुम्हारी इस हरकत में खत्रा तो था पर सोचने पर मुझे भी हंसी आ रही है तो यहां खेल रहा है कैसे हुई इंसानी बच्चे सोचा की तुम्हें फिर से मिलकर शुक्रिया अदा करो रहा देखो और देखो ना शेर खान अभी भी अपने नकली साफ के साथ खेल रहा है मैंने कहा था ना दिलकुल असली लगता है वो तो यह है वो नकली का जो तुम्हारा खिलोना बना हु इसकी क्या जरूरत थी शेर खान ओ तो इसे का की भाशा भी सिखा दिया यह तो का ही है जीदार मुझे जाने दो पहले यह बोलो मोगली को मरिशाद नहीं करोगे हां नहीं करूंगा किसी और दिन करूंगा मोगली ठबा की तुने कहा था नकली साफ है मुझे तुने बाते करनी है शक्रियाका ये तो मेरा फर्स था इंसानी पच्चे तुमने मेरी मदद थी तो मैं पीछे कैसे रहता बताओ मैं? आट से रही शितार करूं गजाता है इता काना प्रस दर और दे लिए अबादास हाँ यह है छानक़को यह है जानक़को है उर उर इडाद़ी आसी मेराद वहलाद